हेलो दोस्तों, नमस्कार। santoshi ias में आप सभी का स्वागत है। यहाँ पर हम जैसे आपसे प्रॉमिस किए थे कि 150 नंबर का जो पीसीएस में मेंस का हिंदी का पेपर होता है, उसके जितने भी क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में आए हुए हैं हम सभी को करवा देंगे, ठीक है। विद आपका जो Solution दिया रहेगा उसके हिसाब से, ठीक है। तो यहाँ पर आज हम सिर्फ व्याकरण का पोर्शन लिए हैं, सिर्फ एक पत्र ले लिए हैं, ठीक है। इस पत्र को पता होना चाहिए आपको किस प्रकार से लिखा जाता है। यहाँ पर देखिए, इसके बाद ये जो आपका 2022 में ये देखिए क्वेश्चन आया था, उपसर्ग और प्रत्यय से आया था, ठीक है। इसके बाद आपका विलोम शब्द से आया था। यहाँ पर ये आपका एक शब्दों के लिए अनेक शब्दों के लिए एक शब्द मतलब है, और यहाँ पर आपका शुद्ध वाक्य है, ठीक है। तो ये सब हम आज करेंगे, ठीक है। ये सभी क्वेश्चन 2022 में ही आए हुए हैं। तो चलते हैं, स्लो थोड़ा चलेंगे क्योंकि ये थोड़ा मेंस का है, इसमें जल्दी नहीं कर सकते हैं। प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर दीजिए। मतलब सब्सक्राइब कर लेंगे तो आपको लगभग हम 10 से 15 दिन के अंदर जितने भी पेपर हैं आए हुए हैं हिंदी में, वो मतलब अच्छे तरीके से करवा देंगे, ताकि आप जब वहाँ पर जाएं या खुद करें तो थोड़ा सा कॉन्फिडेंस आ जाए, ठीक है। इसके बाद आप 15 दिन के बाद देखेंगे, आप खुद ही कॉन्फिडेंस फील करेंगे इस पेपर को लेकर, ठीक है। मेनली मैं इस पेपर की बात कर रहा हूँ, ये हिंदी की, ठीक है। तो चलते हैं। देखिए ये क्वेश्चन आया था 2022 में क्वेश्चन आया था। देखिए थोड़ा सा धुंधला दिख रहा होगा, देखिए ये 2022 में क्वेश्चन आया था। इसमें कहा क्या रहा है, कह रहा है ये 10 नंबर का क्वेश्चन है, ठीक है। ये 10 नंबर का क्वेश्चन है। इससे पहले जो हम वीडियो बना चुके हैं वहाँ पर हम आपको बताए हैं कि क्या प्रारूप है, क्या सिलेबस है, कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, वो वीडियो जाके देख लीजिए, ठीक है। पड़ा है वीडियो, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है, उसको देख लेंगे तो आपको समझ में आएगा क्या प्रारूप चल रहा है। परिपत्र किसे कहते हैं? जिला अधिकारी की ओर से जिले के सभी ग्राम प्रधानों के लिए सफाई की व्यवस्था का ध्यान रखने के लिए एक परिपत्र प्रारूप तैयार कीजिए। ये देखिए, जिला अधिकारी की ओर से जिले के सभी ग्राम प्रधानों को एक परिपत्र लिखा गया, मतलब सफाई व्यवस्था पर ध्यान रखने के लिए एक प्रपत्र प्रारूप तैयार किया गया है, ठीक है। तो पहले याद रखिएगा ये परिपत्र होता क्या है, ठीक है। परिपत्र क्या होता है, इसमें भी 5 नंबर आपको मिल जाएगा। परिपत्र होता है पत्र आलेखन का वह औपचारिक प्रारूप, जब परिपत्र की बात करें, ठीक है, जिसके माध्यम से शासकीय नीतियों, अब देखिए कोई भी आपका जिला अधिकारी ग्राम अधिक मतलब ग्राम प्रधान से जब वार्ता होगी तो ये शासन के स्तर पर ही होती है ना, चाहे आप लोअर स्तर पर जाएं एकदम, चाहे एकदम अपर स्तर से, चाहे मोदी जी किसी डीएम से बात करें या मोदी जी प्रधानमंत्री से, मुख्यमंत्री से बात करें, वो शासन स्तर पर होता है। तो इसलिए शासकीय नीतियों पर निर्णयों, आदेशों और वार्ता, बैठक, विचार विमर्श से संबंधित सूचनाओं को विषय बनाकर एक साथ कई परिस्थितियों को प्रतिलिपि के माध्यम से प्रेषित किया जाता है या परिपत्र कहलाता है। क्या कहलाता है? परिपत्र कहलाता है। इसमें हिंदी इंग्लिश का मत ध्यान दीजिएगा क्योंकि वहाँ हिंदी ही आएगा, ये हिंदी, इसमें इंग्लिश नहीं आपको आएगा, ठीक है। अब देखिए प्रेषक क्या होता है। प्रेषक, प्रेषक मतलब जो भेज रहा है। यहाँ पर नाम नहीं लिखना है, याद रखिएगा, ये मत सोचिएगा कि हम वहाँ पर नाम लिख दें। यहाँ पर का खा गा ही सिर्फ लिखिएगा, ठीक है। का खा गा जैसे प्रारूप दिया है इसी प्रकार लिखिएगा, नहीं तो आप नाम लिख के चले आएंगे, वहाँ पर ऊपर दिया रहता है इंस्ट्रक्शन में, ठीक है, कि नाम नहीं लिखना है। जिला अधिकारी कहाँ के हैं? प्रयागराज के हैं। प्रेषक का खा गा लिखना है, जिला अधिकारी प्रयागराज लिखना है। इसके बाद सेवा में समस्त ग्राम सचिव, जो आप वीडियो वीडियो नहीं होते हैं, इनको सेवा में प्रयागराज उत्तर प्रदेश, तो सेवा में समस्त ग्राम सचिव प्रयागराज उत्तर प्रदेश। अनुभाग फर्स्ट करेंगे क्या है, विषय क्या है, गांव की साफ सफाई पर विशेष ध्यान देने हेतु ग्राम प्रधानों को परिपत्र, ठीक है, क्या ग्राम प्रधानों को परिपत्र। इसके बाद यहाँ पर दिनांक लिख देना है, ठीक है। परिपत्र का ऐसे ही चार्ट अपने दिमाग में रख लीजिएगा, किसी भी प्रकार से आएगा तो आप ऐसे ही लिख दीजिएगा, ठीक है। वहाँ पर महोदया, उक्त विषय में आपको निर्देशित है कि ग्रामीण परिवेश को साफ सुथरा रखना अति आवश्यक है। इस आशय हेतु ग्राम प्रधानों की एक बैठक आयोजित करते हुए गांव की सफाई व्यवस्था पर ध्यान रखने हेतु जागरूकता अभियान चलाया जाए ताकि गांव के लोगों के स्वास्थ्य के साथ ग्रामीण परिवेश की स्वच्छता को भी सुनिश्चित किया जा सके, ठीक है। ऐसे ही आपको लिखना, मतलब इसमें कुछ अच्छी चीज़ें लिख देना है, ठीक है। उक्त का अनुपालन तत्काल प्रभाव से सुनिश्चित करते हुए कार्यालय को सूचित किए, ठीक है। मतलब जो आप जिला अधिकारी हैं वो ग्राम समस्त जो ग्राम सचिव हैं, बीडीओ जो हैं, उनको बता रहे हैं कि इस मतलब जो ये अनुपालन है, आदेश है, इसको कार्यालय को सूचित किया जाए। भावादीय में हस्ताक्षर, ठीक है, ऐसे हा लिख देंगे, का खा गा का खा गा, इसके बाद यहाँ पर आपका जिला अधिकारी हो जाएगा, ठीक है, जिला अधिकारी। बस इतना ही आपको लिखना है। अभी हम डेली लाएंगे तो, तो ठीक है, डेली लाएंगे तो आपको डेली पता चल जाएगा हाँ कैसे आएगा, ठीक है। तो ये वीडियो सुबह आठ बजे आएगा, ठीक है, मॉर्निंग में आठ बजे आएगा। तो डेली मॉर्निंग में आठ बजे इस वीडियो को देख लिया करिएगा। आपको एकदम मतलब इस, मैं चाहता हूँ इस पेपर से आप फैमिलियर हो जाएं, ठीक है, कि ताकि जब ये पेपर आए आपको आपके पास तो आप इस पेपर से काफ़ी कॉन्फिडेंस फील करें, ठीक है। तो चलते हैं, देखते हैं। अभी आज थोड़ा सा टफ लग रहा होगा, डेली बताएंगे तो एकदम सिंपल लगेगा, खुद अपने आप लिखना आपको आ जाएगा, ठीक है। चलते हैं, अब देखिए व्याकरण पोर्शन में क्या-क्या दिया गया है। अब देखिए यहाँ पर क्वेश्चन क्या होता है, ये आपका उपसर्ग होता है और यहाँ प्रत्यय होता है। तो यहाँ ऐसे पहले आप शब्द लिख के लिख देंगे यहाँ पर, ठीक है। इसके ऐसे ही फॉर्मेट में लिखना है ताकि आपको अच्छा नंबर मिले। डेढ़ सौ में अगर एक सौ तीस चालीस तक अगर पहुँच जाते हैं तो काफ़ी अच्छा होता है, ठीक है। एक सौ बीस तक ही अगर पहुँच जाएंगे तो तब भी काफ़ी अच्छा होता है, ठीक है। और यहाँ से मेरिट काफ़ी अच्छे चली जाती है, आपको एस डी एम बनने तक भी चांस मिल जाता है इसी से, हिंदी से ही। उदग्रीव क्या कह रहा है, उदग्रीव, तो उदग्रीव का क्या है, उत, उदग्रीव का उत है। ये सब हम उपसर्ग प्रत्यय जब एकदम डिटेल में बताएंगे, पढ़ाएंगे तो तब हम वहाँ बता देंगे। अभी यहाँ सिर्फ देख लीजिएगा कैसे पेपर आता है। देखिए दूरदर्शा, दूरदशा का देखिए यहाँ पर दूर लिखा ना, दूर दूर पढ़ते हैं फिर दशा पढ़ते हैं। अगर पूरा ऐसे लिख देंगे तो यहाँ पर क्या होगा, दूर ही तो होगा, दूर, तो यहाँ पर दूर होता, दूर दशा। निमीलता, तो निमीलता का क्या होगा, नी, ठीक है, नी, नी मिल, मिलित। तो अगर देखिए यहाँ पर दूर, अब देखिए यहाँ पर ये होता है, जैसे उपसर्ग में क्या होता है, उपसर्ग में जो आगे वाला होता है तो उत ग्रीव, ग्रीव माने क्या होता है, गर्दन होता है, तो उत हटा दीजिए, पीछे वाला अक्षर मतलब एक शब्द आना चाहिए। अब यहाँ पर देखिए अगर दूर हटा देंगे तो यहाँ पर दशा, दशा एक शब्द होता है ना, कहते हैं ना उनकी दशा अच्छी है, उनकी दशा खराब है। तो देखिए ऐसे ही देख लिया जाए, जैसे यहाँ नी, नी अगर हटा देंगे तो मिलित, मिलित मतलब क्या होता है, लगभग मुझे लगता है कि मिलित मतलब ये गंदा उंदा से है, तो निमीलित, तो नी, नी हटा देंगे तो देखिए निमीलित हो जाएगा ये भी। निश्चल, तो निस इसके बाद चल भी ना, तो चल भी एक आपका शब्द बन जाता है, तो, तो निस और चल, तो आगे निस लगाएंगे। फिर अत्यंत, तो देखिए अति, ठीक है, और अंत, अंत लास्ट में है, अंत हटा दीजिए, अंत अति हो जाएगा, अत्यंत, तो यहाँ अति हो जाएगा, ठीक है। पीछे वाला एक शब्द अगर बनता है तो आगे वाला वही हटता है।
यहाँ अत्यंत हो जाए, निस हो जाएगा, नी निमीलित में ना पे छोटी मात्रा, ये आपका उस पर उपसर्ग होगा, ठीक है। यहाँ दूर में दुर्दशा में दूरा दुर्दशा होगा, उद्ग्रीव में उत्ता होगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर देखिए प्रत्यय यहाँ पर लगाना है क्या, जैसे देव, तो ऐसे लिखा गया देवा देवा, ऐसे नहीं लिखते, तो देव ऐसे इसको यहाँ लगा देंगे, प्रत्यय मतलब पीछे। पूज्य, तो यहाँ पर पूज्य पूज्य पूज्य, ठीक है, तो पूज्य या, ठीक है, पूज्य। कौन ते, तो ए ये, कौन ते, लास्ट में पढ़िए ए या, ए या, तो ए देखिए या पे एक मंत्रा और या देखिए एक ये कौन ते या, या पे एक मंत्रा है ये ना, तो ए ऐसे लिख दीजिए, फिर ये या लिख दीजिए, बस कौन ते हो गया। पौराणिक हो गया, री इक इक राप, देखिए यहाँ पर क्या होता है छोटी एक मात्रा, जैसे यहाँ पर एक मात्रा था तो ए बन गया, ठीक है। अगर यहाँ ऐसे मंत्रा होता तो ऐसे ए बन जाता है, ऐसे हो जाता। यहाँ पे छोटी एक मात्रा है तो छोटी एक मात्रा, इसके बाद का इक इक हो गया, बस ये कर दीजिएगा। तंद्रालु, तंद्रालु का क्या होगा, तंद्रालु, तो ये क्या है द्रालु, ठीक है, तो तंद्रा ला पे छोटा मंत्रा लू, ये ठीक है। तो ये लगभग इतना करेंगे तो आपको अच्छा नंबर मिल जाता है, ठीक है। ये पाँच नंबर इसका है, पाँच नंबर इसका है, दस नंबर देखिए यहीं पे हो गया। आपको सिर्फ थोड़ा सा प्रत्यय और उपसर्ग में ध्यान देना है। मेरे साथ ऐसे डेली पढ़ेंगे तो आपको सीख मतलब सीख जाएंगे कि हाँ कैसे प्रत्यय, क्योंकि आप क्योंकि आर ओ में आया नहीं था, थोड़ा सा अभी लग रहा होगा थोड़ा सा नया, क्योंकि बहुत लोग पढ़े होंगे थोड़ा भूल भी रहे होंगे, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर देखते हैं, देखिए ये आपका आर ओ का भी सिलेबस है, यहाँ का भी, यहाँ पढ़ेंगे तो आर ओ में भी काम आएगा। जैसे देखिए विपन्न होता है, विपन्न क्या क्या होता है, संपन्न होता है। अक्षर भी लिखना जान जाइए, वहाँ पर आपको गोला नहीं करना है या ऑब्जेक्टिव नहीं है कि कुछ भी लगा देंगे। यहाँ पर देखिए कैसे लिखा जाता है, बी पा ना न, ऐसे लिखिए ताकि ठीक है, संपन्न संपन्न संपन्न, ठीक ऐसे लिखिए, ठीक है। तो संपन्न अगर लिखेंगे तो ऐसे लिखिएगा, ठीक है, वहाँ लिखना है, वहाँ आपके देखी जाएगी। अब देखिए महत्ता का क्या होता है, लघुता, कहते नहीं बहुत महान है, ये क्या है, बहुत लघु है। स्तुत्य क्या हुआ होता है, स्तुत्य का निंद्य होता है, स्तुत्य का निंदा कहते नहीं, वहाँ स्तुति उनकी चल रही है, भगवान की स्तुति चल रही है, तो भगवान की निंदे चल रही है, ठीक है, स्तुति निंदे। सद्भाव, सद्भाव का दुर्भाव होता है, ठीक है, सद सदाचार, ऐसे नहीं सदाचार दुराचार, तो सद्भाव तो इसमें क्या होता है, दुर्भाव होगा, ठीक है, दुर्भाव।
विरल का क्या होता है? विरल का होता है सघन, ठीक है, विरल का सघन होता है, ठीक है, विरल का सघन। विरल मतलब क्या, ऐसे मान लीजिए कोई ऐसे ये प्लेट है, ठीक है, तो ये एक चीज़ यहाँ रखा गया, एक चीज़ यहाँ, एक चीज़ यहाँ, एक यहाँ रखा गया है, लेकिन अगर सघन होगा तो ये एकदम पास पास रखा जाएगा, ठीक है, जो उसके अणु होंगे, पार्टिकल होंगे, एकदम पास पास होंगे। तो विरल का सघन। शीर्ष का क्या होता है? तल। समष्टि का क्या होता है? व्यष्टि। बहुत बार पूछा जाता है कि समष्टि का क्या होता है। समष्टि व्यष्टि कैसे लिखा जाता है? व्य या अदसा टी, तो व्यष्टि ऐसे लिखा जाता है, ठीक है। समष्ट सा म एस टी, तो समष्टि और इसका व्यष्टि होता है, ठीक है। अपराधी का क्या होता है? निरपराध। अपराधी का क्या होता है? निरपराध होता है। अवशेष का क्या होता है? निशेष। क्या होता है? निशेष। तो अपरा अवशेष का निशेष होता है, अवशेष निशेष। एकत्र का क्या होता है? विकीर्ण होता है। जैसे एकत्र, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, एकत्र का विकीर्ण होता है, ठीक है, याद रखिएगा, एकत्र का विकीर्ण होता है, ठीक है। अवशेष का निशेष, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं, विलोम हो गया आपका। अब देखिए यहाँ पर क्या है, एक एक शब्द लिखिए। क्या? जो जुड़ा या मिला ना हो, जो जुड़ा या मिला ना हो क्या होता है? पृथक होता है। कहते हैं ना ये जुड़ा नहीं है तो निरर्थक क्या होगा? पृथक होगा ना। पृथक मतलब अलग अलग होना। अपना पेट भरने वाला उसको कहते हैं उदरम भरी। उद, उद मतलब, मतलब कहते हैं ना उद मतलब पेट, उदर मतलब उदर मतलब पेट नहीं होता, उदर। तो रम भी, रम भरी, उदरम भरी, तो उदरम भरी मतलब पेट भरने वाला, अपना पेट भरने वाले को उदरम भरी कहते हैं, ठीक है। उदरम भरी याद रखिए, क्योंकि ये ऑब्जेक्टिव नहीं है कि वहाँ पर उदरम भरी आएगा आप लगा देंगे, यहाँ पर याद करना पड़ेगा, इसीलिए मैं स्लो चल रहा हूँ। जिनको स्लो लगेगा प्लीज़ मतलब स्पीड बढ़ा लेंगे, ठीक है। कई बार मैं बोल रहा हूँ ताकि आपको याद हो जाए, सिर्फ मेरा मकसद यहाँ पर याद करवाना है, कोई कॉन्सेप्ट नहीं बताना ज़्यादा, ठीक है, क्योंकि वहाँ पर लिखना है आपको। तो पेट भरने वाला उदरम भरी, जिस पर विश्वास किया जा सके तो विश्वस्त, कहते नहीं हमारे वो बहुत विश्वस्त मित्र हैं, तो जिस पर विश्वास किया जाए वो विश्व विश्वस्त होते हैं। जिसे रोकना कठिन हो दुर्निवार्य होता है। क्या? जिसका, जिसका रोकना कठिन हो उसको दुर्निवार्य होता है। तैरकर पार करने की इच्छा को तिरतिरसु कहते हैं, तिरतिरसु कहते हैं, ठीक है। जो जिसको तैरकर पार करने की इच्छा हो, तो कैसे लिखा भी जाता है, देखिए ता पे छोटी मंत्रा तिर तिरसु ऐसे लिखा जाता है, ता पे छोटी मंत्रा, फिर ता पे बड़ी मंत्रा, सा पे छोटा मंत्रा, या तिर तिरसु ऐसे लिखा जाता है। जिसको रोकना कठिन हो दूर निवार्य, दूर निवार्य मैं लिख देता हूँ दूर निर्वार्य, ठीक है, ये ठीक है। तो जिसको रोकना कठिन हो दूर निर्वार्य, जिसको तैर कर पार करने की इच्छा तिर तिरसा होता है। अब यहाँ पर देखते हैं, शुद्ध वाक्य को करिए। अब देखिए यहाँ पर ये देखिए आपको ये भी आर ओ आर ओ में आएगा, तो आपका दोनों तैयार हो रहा है, आर ओ आर ओ भी तैयार हो रहा है, आपका पी सी एस मेंस का पेपर भी तैयार हो रहा है, ठीक है। इसी साथ साथ देखिए तुम्हारे हर काम गलत होते हैं, कह रहे हैं तुम्हारे हर कार्य गलत, अगर मैं आपसे पूछूं कहूँ तुम्हारे हर कार्य गलत हो तो ये गलत है, तुम्हारा हर काम गलत होता है ये होगा, ठीक है, तुम्हारा हर काम गलत होता है। ये कहें दंगे में कोई निरपराधी व्यक्ति मारे गए, वो दंगे में कई निरपराधी, तो देखिए कभी भी हमेशा इसी में गलत करेंगे, ठीक है, निरपराधी, निरपराधी मतलब नहीं निरपराध व्यक्ति होते हैं, ठीक है, क्या जैसे अपराधी व्यक्ति, अपराधी कहते हैं अपराध किए व्यक्ति, तो एक निरअपराध होता है, तो निरपराध लिख देते हैं, कैसे लिखता है, निर लिख दीजिए, पराध, पराध, एक दो दो वर्ड का लिखिए, निर लिख दीजिए, पराध लिख दीजिए। दंगे में कई निरपराध व्यक्ति मारे गए। तुम किस गांव में रहते हो, तुम किस गांव में रहते हो। तीसरा क्या है, तुम किस गांव में रहते हो। यहाँ क्या लिखा गया था, तुम कौन गांव में रहते हो। मैं आपसे पूछूं तुम कौन गांव में रहते हो, तो ये अच्छा लग रहा है। अगर मैं आपसे पूछूं तुम किस गांव में रहते हो तो आपको अच्छा लगेगा, हाँ सही करें। यहाँ पर यह बात उदाहरण से स्पष्ट की जा सकती है, यह बात उदाहरण से स्पष्ट किया जा सकता है, ऐसा सही है, ठीक है, यह बात उदाहरण से स्पष्ट किया जा सकता है। प्रेमचंद अच्छी कहानी लिखे हैं, क्या है, प्रेमचंद ने अच्छी कहानियाँ लिखी हैं, ये होगा आपका सही। तो प्रेमचंद्र ने अच्छी कहानियाँ लिखी हैं, ये आपका सही होगा। यह बात उदाहरण से स्पष्ट किया जा सकता है, ये सही होगा, ठीक है। तो I hope इसमें आपको समझ में आ गया होगा, की जा सकती है, ठीक है, सकता है यहाँ लिखा गया, यहाँ सकती है, ठीक है, ये देखिएगा। चलते हैं नेक्स्ट देखते हैं। अब देखिए यहाँ पर ये क्वेश्चन दिया गया है, ऐसे आपको पेपर में आर ओ आर ओ में ज़्यादा आते हैं, इसमें लिखना है। देखिए यहाँ लिखा गया अनुसुईया, अनुसुईया कहाँ, चित्रकूट में आप देखे होंगे अनुसुईया माता वहाँ पे है। तो अनुसुईया क्या होता है, अन, अनसुईया, अनसुईया ऐसे लिखा जाता है, अनसुईया, ठीक है, अनसुईया ऐसे देखिए लिखा जाता है, ठीक है। एक बार मैं फिर लिख देता हूँ, अन लिख दीजिए, इसके बाद सा पे बड़ा उपमंत्र है या लिख दीजिए, अनसुईया ये हो गया। बहिर्गमन, तो बहिर्गमन क्या लिखते हैं, बा लिखिए, है लिखिए, बहिर। अब देखिए रा यहाँ लगाते हैं ना, रा यहाँ लगाते हैं, गा मान। अब देखिए रा यहाँ ना लगा के ये यहाँ जब जहाँ रा पीछे आए उसको ऊपर लिख दीजिए, सी, ठीक है। ऐसे आशीर्वाद में भी लिखा जाता है, जैसे आ सी अब देखिए रा यहाँ लिखे, रा यहाँ ना लिख के इसको ऊपर लिख दीजिए, आशीर्वाद, ये वाला मिटा दीजिए, ठीक है, आशीर्वाद ये ऐसे, ठीक है, तब ऐसे लिखा जाता है, ठीक है, इस शब्द को बहिर्गमन, बहिर्गमन। अब देखिए मध्यान्ह लिखा गया, मध्यान्ह, तो माँ अधध्या या है, ठीक है, तो मध्यान्ह ऐसे लिखा जाता है, ठीक है। प्रज्वल, तो हमेशा उज्ज्वल, प्रज्वल, ठीक है, ऐसे कैसे लिखा गया, प्रज्वल, तो प्र अधजा वल, प्रज्वल, ये है आपका प्रज्वल है, ठीक है। उज्ज्वल में आधा जा आधा जा होता है, लेकिन यहाँ प्रज्वल ऐसे लिखा जाता है, ठीक है, देख लीजिएगा प्रज्वल। किरसांगिनी, किरसांगिनी को किरसांगी होता है, ठीक है, क्या है, किरसांगी, किरसांगी यहाँ होता है, ठीक है। क्या होता है, किरसांगिनी को किरसांगी बोला जाता है, किरसांगी, ठीक है। तो अगर किरसांगी लिखा रहे तो ये है किरसांगी, ठीक है। तो ये थोड़ा अच्छे देखिए मेंस का पेपर है, थोड़ा सा टफ तो रहेगा, लेकिन आपको बार बार लिख के प्रैक्टिस, जैसे मैं बार बार लिख रहा हूँ, प्रैक्टिस आपकी हो रही है, तो ऐसे खुद आपको प्रैक्टिस करनी है, ठीक है, ताकि आपको पूरा मतलब पता चल जाए, चल जाए कैसे, तब वहाँ पर गलत नहीं होगा। किरसांगी को दो तीन बार लिखिए, किरसांगी किरसांगी, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट देखते हैं आप, ये देखिए अब यहाँ पर मुहावरे और लोकोक्तियाँ कहाँ है, ठीक है, ये आपका तीस नंबर का अकेले ही पूछा जाता है। तो देखते हैं यहाँ पर क्या लिखा गया है, लिखा गया है चूहे के चाम से नगाड़ा नहीं बनता, इसका अर्थ क्या होता है, सीमित संसाधनों से बड़ा काम नहीं होता, सीमित संसाधनों से ना बड़ा काम नहीं होता है। इसमें करें चूहे के चाम से नगाड़ा नहीं बनता, तो चूहा कितना बड़ा होता है, चूहा तो छोटा सा, इतना छोटा सा होता है, और नगाड़ा तो बड़ा सा होता है, तो इसके चाम से नगाड़ा बन जाएगा? नहीं, इसके चाम से मतलब इसके चमड़े से नगाड़ा बन ही नहीं सकता है, तो यही कह रहे हैं। तो यहाँ पर इसी तरह आपको थोड़ा सा बड़ा लिखना, जैसे आप छोटे क्लासों में रहोगे तो थोड़ा छोटा छोटा लिख देते होंगे ना, वाक्य बनाते होंगे, थोड़ा सा बड़ा लिखेंगे ज़्यादा प्रभाव पड़ेगा एग्जामिनर पर, ठीक है। यहाँ पर क्या बनाएंगे, पर्याप्त पुस्तकों के, मतलब ऐसे ही नहीं बनाना कि आपको ऐसे ही बना देना है, मतलब ऐसे याद मत करिएगा, लेकिन देखिए कैसे बन रहा है, इसी पैटर्न पर बनाइएगा। पर्याप्त पुस्तकों के अभाव से विद्यार्थी प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी शुरू कर देते हैं, किंतु यदि उन्हें सफलता अर्जित करनी है तो यह समझना होगा कि चूहे के चाम से नगाड़ा नहीं बनता। क्या होता है, हम सब क्या होते हैं, किसी चीज़ की तैयारी करना हुआ, I S P C S की तैयारी करना हुआ, ज़्यादा पुस्तकें नहीं हैं, मतलब कम ही पुस्तक हैं, लेकिन तैयारी शुरू कर देते हैं। तो वही कह रहा है उतने से आपका निकलेगा नहीं, तो चूहे के चाम से नगाड़ा नहीं बनता, इनका कहने का मतलब ये है। अब देखिए यहाँ पर क्या है, एक एक चीज़ देखिए, सुनिए, याद हो जाएगा वहाँ पर। खूंटे के बल बछड़ा कूदे, ठीक है, खूंटे के बल बछड़ा कूदे, तो इसका अर्थ क्या हुआ? दूसरे के बल पर अभिमान करना। खूंटे के बल बछड़ा कूदे, तो बछड़ा क्या होता है? छोटा सा होता है, लेकिन उसी के बल पर क्या होता है, ये मतलब वो कूद रहा है, ठीक है। तो वर्तमान समय में चीन पाकिस्तान की आर्थिक सहायक बना हुआ है, इसलिए वैश्विक पटल पर पाकिस्तान खूंटे ये सॉरी खूंटे के बल पे बछड़े की तरह कूदता है। तो यहाँ पर क्या होता है, खूंटे की तरह बछड़े पर कूदता है। तो ये आपको देखना होगा। देखिए कैसे कैसे एग्जाम्पल यहाँ लिया गया है। वर्तमान में जो चल रहा है अगर उसको एग्जाम्पल ले लेते हैं आप, मतलब इस वाक्य प्रयोग में, तो काफ़ी अच्छा एग्जामिनर पर प्रभाव पड़ेगा, ठीक है। तो ये अभी भी पाकिस्तान क्या हो रहा है, पाकि-, चीन पाकिस्तान के लिए ये मतलब पैसा देता ही रहता है, उसको डेप्ट में फंसा ही रहा अपने ट्रैप जाल में, ठीक है, पैसा देकर। तो वही है, तो वही सब अगर लिख देंगे तो अच्छा नंबर में। अब देखिए यहाँ पे क्या है, पराये धन वो दाल भात में मूसर चंद्र, यहाँ देखते हैं दाल भात में मूसर चंद्र, बीच में दखल देने वाला, ठीक है, दाल भात में मूसर मतलब दाल और चावल जो होता है उसी में। सुरक्षा परिषद में भारत जब भी आतंकवाद पर प्रतिबंध लगाने और शांति बहाली की बात करता है तो पाकिस्तान सदैव दाल भात में मूसल चंद बन जाता है, या चाइना सदैव दाल भात में मूसल चंद बन जाता है। तो देखिए मतलब जो करंट वर्ड के एग्जाम्पल है ऐसे ही लिखेंगे तो ताकि आप एग्जामिनर ये जाने कि आपको करंट के बारे में भी नॉलेज है। यहाँ पर एग्जामिनर को आपको बतलवाना है कि हमें भी नॉलेज है, ठीक है। पराये धन पर लक्ष्मी नारायण, दूसरे के धन पर अधिकार जमाना। वर्तमान समय में हमारे आसपास बहुत से व्यक्ति धन लोपु लोलुप प्रकृति के मिल जाते हैं। ऐसे व्यक्ति आपराधिक स्वभाव के साथ साथ पराये धन पर लक्ष्मी नारायण बनने वाले होते हैं, ठीक है। पराये धन पर लक्ष्मी नारायण, दूसरे के धन पर अधिकार जो कर लेते हैं, ठीक है, धोखे से कैसे भी कर लेते हैं, ये गलत चीज़ें हैं। एक ही लकड़ी को सबको हाँक, एक ही लकड़ी से सबको हाँकना, सबको एक समान समझना, ठीक है। जैसे क्या होता है क्लास में एक बच्चा मतलब थोड़ा सा बदमाशी कर दिया तो क्या हुआ, टीचर क्या करता है, वो सभी बच्चों को मारने लगता है, ठीक है। पहले ऐसा होता था, अब ऐसा होता नहीं है। पहले वो सब बच्चों को मारने लगते क्योंकि सभी को एक ही समान समझ लिए है टीचर ना। हमारी शिक्षा प्रणाली में बहुत से ऐसे शिक्षक पाए जाते हैं जो सभी विद्यार्थियों के प्रति एक ही लकड़ी को सबको हाँकने की पद्धति अपनाए हुए हैं। ऐसे में बौद्धिक रूप से कमज़ोर विद्यार्थियों का विकास आशा के अनुरूप नहीं हो पाता है।
ठीक है, तो आपको ये मतलब जैसे मैं एग्जाम्पल दिया वैसे ही आ भी गया, देखिए। ठीक है, तो यही है, एक ही लकड़ी से सबको हाँकना, सबको एक समान समझना। आपको ये वाला तो एकदम सही यही रखना पड़ेगा, इसमें भी थोड़ा सा इस ये तो आप बना लेंगे ये वाला, लेकिन ये वाला आपको सही ही रखना पड़ेगा। पराये धन पर दूसरे के धन पर अधिकार जमाना, ठीक है, ये दोनों आपको सही, मतलब ये वाला जो है, क्योंकि यही एग्जामिनर ज़्यादा देखेगा आपका। इसके बाद नेक्स्ट देखते हैं, अधगल गगरी छलकत जाए, तो बहुत बार पढ़े हैं। अल्प ज्ञानी बड़ बोलापन होता है, ठीक है, क्या होता है, अल्प जो ज्ञानी होता है ज़्यादा बोलता है। कतिपय लोग इतिहास के भ्रामक बातों और आधे अधूरे ज्ञान के कारण महात्मा जी के व्यर्थ टिप्पणी करते हैं, जबकि उनमें वास्तविक ज्ञान का अभाव होता है। ऐसे लोग अधगल गगरी छलकत जाने वाली कहावत से चरितार्थ रहते हैं। मतलब इनका कहने का मतलब है कुछ लोगों के पास ज्ञान नहीं होता है, वो हमारे जो स्वतंत्रता के नेता थे, मतलब महान नेता, चाहे आप गांधी जी लीजिए, चाहे आप नेहरू जी लीजिए, चाहे अंबेडकर जी लीजिए, कोई भी नेता लीजिए, सब पर टिप्पणी करते हैं। तो ये वास्तव में ये गलत होता है। तो ऐसे देखिए कितना अच्छा बना दिया गया है, ठीक है, क्योंकि सभी को उस समय का सिचुएशन नहीं पता होता, उस समय की मतलब क्या चीज़ें उस समय थी, हर चीज़ सिचुएशन के हिसाब से ही डेवलप की गई थी, ठीक है। अब वो हो सकता है प्रेजेंट टाइम में गलत हो, लेकिन उसके लिए उन सबको दोषी नहीं ठहराना चाहिए, ठीक है। लहू के आंसू पीना, क्रोध सह जाना। राष्ट्रवादी नेता भारत का विभाजन नहीं चाहते थे। भारत के विभाजन से उनकी अखंड भारत की संकल्पना धरी की धरी रह गई, वह लहू के आंसू पी गए, ठीक है। क्रोध सह जाना, तो ये बहुत ही अच्छा है। राष्ट्रवादी नेता भारत के विभाजन ही नहीं चाहते थे, भारत के विभाजन से उनकी अखंड भारत की संकल्पना धरी की धारी रह गई। तो लहू के आंसू पीना, क्रोध सह जाना, ठीक है, बहुत क्रोध आया लेकिन क्या करें, मजबूरी थी। मीठी छुरी चलाना, विश्वासघात करना, मतलब आपका कोई दोस्त है बहुत ही अच्छा है, लेकिन आप किसी के साथ विश्वासघात किया है। मित्रता का दिखावा करने वाले व्यक्तियों में मनुष्य को सदैव सावधान रहना चाहिए, क्योंकि ऐसा व्यक्ति मीठी छुरी चलाने में माहिर होता है, ठीक है, जो मित्रता का दिखावा ही करते हैं। निन्यानवे के फेर में पड़ना क्या होता है, धन कमाने में लगे रहना। वर्तमान समय में व्यक्ति केवल निन्यानवे के ही फेर में पड़ा है, ठीक है, निन्यानवे। ऐसे में ना तो वह अपने परिवार को समय दे पाता है, ना ही उसका सामाजिक विकास हो पाता है। निन्यानवे के फेर में देखिए प्रेजेंट टाइम में यही सब चल रहा है कि लोग पैसे के पीछे ज़्यादा भाग रहे हैं, समय वर्तमान में अपने फैमिली को नहीं दे पाते हैं, ठीक है। यही इसी पर आपको वाक्य भी बना दिया गया है।
जबान में लगाम ना देना, अनावश्यक रूप से बोलना। भारतीय राजनीति के परिप्रेक्ष्य में अक्सर यह देखने को मिलता है कि कुछ वाचाल प्रवृत्ति के क्षेत्रीय और छोटे स्तर पर नेताओं पर जबान में लगाम न देने के कारण पार्टी प्रवक्ताओं को माफ़ी मांगनी पड़ती है। ठीक है, कई ऐसे नेता हैं जो कुछ भी बोल देते हैं। ठीक है, हमारे मतलब प्रेजेंट टाइम में ऐसा ही होता है, कई ऐसे नेता कुछ भी बोल देते हैं। तो बस इतना इतना ही आज था। ठीक है, तो एक बार हम इसका रिवीजन कर लेते हैं। जबान पे लगाम लगाना क्या होगा? अनावश्यक रूप से बोलना, सिर्फ हम रिवीजन करते हैं। ठीक है, अनावश्यक रूप से बोलना। इसके बाद निन्यानवे के फेर में पड़ना, धन कमाने में लगे रहना, मीठी छोरी चलाना, विश्वासघात करना है, लहू के आंसू पीना, क्रोध सह जाना, अल्पज्ञानी बड़बोलापन, अधगल ये वो अधगल गगरी छलकत जाए का होता है। इधर देखते हैं, एक ही लकड़ी से सबको हाँकना क्या होता है? सबको एक समान समझना, पराये धन पर लक्ष्मी नारायण, दूसरे के धन पर अधिकार जमाना, दाल भात में मूसल चंद, मतलब बीच में दखल दे देना, मतलब दो लोग हैं उसमें बीच में कोई तीसरा आ जाता है, दखल दे देना। खूंटे के बल बछड़ा कूदे, दूसरे के बल पर अभिमान करना, चूहे के चाम नगाड़ा नहीं बनता, सीमित संसाधनों से बड़ा काम नहीं होता है। ठीक है, ये है आपका। तो यहाँ पर आपका आज के लिए बस देखिए दस था तो दस, तो ऐसे ही हम डेली लाते रहेंगे। अगर जैसे आप बने रहेंगे, सिर्फ अट्ठाईस मिनट का वीडियो है, टू के ही स्पीड में देख लेंगे तो कम से कम आप इस पेपर से फेमिलियर हो जाएंगे। अभी हम इसका पेपर का लगभग दो हज़ार सात तक, बाईस चल रहा है, सात आठ तक करवा देंगे जितना भी पेपर पुराना आया हुआ है। ठीक है, तब आपको अभी दो तीन दिन, दिन जो पेपर हम करवाएंगे, दो तीन दिन बाद आपको लगेगा तो ये सब तो हम खुद ही कर सकते हैं। ठीक है, तो आपसे उम्मीद है कि इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, लाइक कर देंगे, क्योंकि मेंस का लोग बहुत कम ही पढ़ाते हैं। हम व्यू पर नहीं जाते हैं कि मेंस पढ़ा रहा हूँ, बहुत कम बच्चे देखते हैं, देखेंगे तो मुझे ऐसा मतलब ऐसा नहीं है कि मैं व्यू पे अभी जाऊँ, ऐसा कुछ नहीं। दस ही पंद्रह बच्चे पढ़ेंगे, पचासी बच्चे पढ़ेंगे, लेकिन कम से कम उनको एक कॉन्फिडेंस बिल्ड हो, बिल्ड होगा। ठीक है, सिलेक्शन मतलब दो ही चार लोग का हो जाए इस चैनल से काफ़ी है। ठीक है, तो आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।